मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को लेकर ज्योतिर्मठ के शंकराचार्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती के बयान ने महाराष्ट्र की राजनीति गरमा दी है। शंकराचार्य ने कहा था कि उद्धव ठाकरे विश्वासघात के शिकार हैं। वहीं bjp सांसद और अभिनेत्री कंगना रनौत अब शिंदे के समर्थन में सामने आई हैं। उन्होंने शंकराचार्य पर कटाक्ष करते हुए कहा कि स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद ने शिंदे को देशद्रोही और विश्वासघाती कहकर सभी की भावनाओं को ठेस पहुंचाई है। हिमाचल प्रदेश की मंडी लोकसभा सीट से सांसद चुनी गई कंगना ने Social Media प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट किया, जिसमें उन्होंने लिखा, राजनीति में गठबंधन, संधि और एक पार्टी का विभाजन होना बहुत सामान्य और संवैधानिक बात है। congress पार्टी का विभाजन 1907 में और फिर 1971 में हुआ। अगर राजनीति में राजनीतिज्ञ राजनीति नहीं करेगा तो क्या गोलगप्पे बेचेगा? कंगना ने इसके साथ ही आरोप लगाया कि शंकराचार्य ने अपनी शब्दावली और अपने प्रभाव और धार्मिक शिक्षा का दुरुपयोग किया है। उन्होंने आगे लिखा, धर्म यह भी कहता है कि अगर राजा ही प्रजा का शोषण करने लगे तो राजद्रोह की आखिरी धर्म है। शंकराचार्य जी ने महाराष्ट्र के हमारे माननीय मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे जी को अपमानजनक शब्दावली से गद्दार, विश्वासघाती जैसे आरोप लगाते हुए हम सबकी भावनाओं को ठेस पहुंचाई है। कंगना ने इसके साथ ही कहा कि शंकराचार्य जी इस तरह की छोटी और ओछी बातें करके हिंदू धर्म की गरिमा को ठेस पहुँचा रहे हैं। उत्तराखंड के जोशी मठ स्थित ज्योतिर्मठ के शंकराचार्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद ने इस हफ़्ते की शुरुआत में shivsena यूबीटी नेता और महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से मुंबई में उनके आवास पर मुलाकात की और कहा कि वह विश्वासघात के शिकार हैं। उन्होंने वहाँ पत्रकारों से बातचीत में कहा, उद्धव ठाकरे के साथ विश्वासघात हुआ है और कई लोग इससे दुखी हैं। मैं आज उनके अनुरोध पर उनसे मिला और उनसे कहा कि जब तक वह फिर से मुख्यमंत्री नहीं बन जाते, लोगों का दर्द कम नहीं होगा। उन्होंने आगे कहा, जो विश्वासघात करता है वह हिंदू नहीं हो सकता। जो विश्वासघात को सहन करता है वह हिंदू है। महाराष्ट्र की पूरी जनता विश्वासघात से दुखी है और यह हाल के लोकसभा चुनाव में भी दिखाई दिया। बता दें कि एकनाथ शिंदे के विद्रोह और shivsena में फूट के बाद जून 2022 में उद्धव ठाकरे की महाविकास अघाड़ी सरकार गिर गई थी। इसके बाद वह bjp के साथ गठबंधन करके महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बने। शंकराचार्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद ने pm modi को लेकर भी बड़ी बात बोल दी है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों गलत काम करवाए जा रहे हैं, जिसके लिए वह उन्हें आग्रह कर रहे हैं। पैच, जिसके लिए वह उन्हें आगाह कर रहे हैं। दरअसल शंकराचार्य अनंत और राधिका की शादी में आशीर्वाद देने पहुँचे थे। शादी समारोह पूरा हुआ और उसके बाद शंकराचार्य ने pm modi को लेकर कहा कि हम उन्हें आगाह कर रहे हैं, लेकिन हमारी कोई सुनता ही नहीं है। शंकराचार्य ने कहा कि हमारे पास कोई भी व्यक्ति आता है, हम उसका स्वागत करते हैं। कोई यदि हमारे पास आता है तो उसको आशीर्वाद देना हमारा दायित्व है।
मोदी को लेकर उन्होंने कहा कि वो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं और उनसे हमारी कोई आपसी रंजिश नहीं है। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी का सबसे बड़ा हितैषी हमारे अलावा कोई नहीं। शंकराचार्य ने कहा कि जनता उन्हें पीएम के रूप में देखती है, लेकिन हम देखते हैं कि कल जब उनका शरीर छूटेगा और वो यमराज के सामने खड़े होंगे तो क्या कहेंगे, क्योंकि उनके हाथों कई पाप करवाए जा रहे हैं, मूर्तियां तुड़वाई जा रही हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों धर्म विरुद्ध कार्य कराए जा रहे हैं। हम नरेंद्र मोदी के लोग का भी सोच रहे हैं, पर लोग का भी सोच रहे हैं। शंकराचार्य ने कहा कि हमारे मन में उनके लिए कोई मैल नहीं है, हम उनके लिए अच्छा सोचते हैं, इसलिए बातें कहते हैं, लेकिन आजकल कोई सुनता कहाँ है। जो सच कहे उसकी बात कड़वी लगती है। लोगों को लगता है कि हम उनके दुश्मन हैं, तो आप दुश्मन बन पैठ तो आप दुश्मन मानकर बैठे रहो, लेकिन नरेंद्र मोदी आशीर्वाद लेने आए तो हमें लगा कि उनके मन की कड़वाहट दूर हो गई होगी। शंकराचार्य ने कहा कि आशीर्वाद में उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने गले की माला पहना दी। पहनी हुई माला शिष्य को पहनाई जाती है और किसी को नहीं पहनाई जाती। अंत में उन्होंने यह भी कहा कि वह चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी के हाथों कोई गलत काम ना हो।
राजनीतिज्ञ को भी अपने जीवन में धर्म का पालन करना चाहिए, विश्वासघात जैसा कार्य नहीं करना चाहिए। समझ गए कि नहीं? ये कहा गया है, मित्रद्रोही कृतघ्नश्च यश्च विश्वासघातकः त्रयस्ते नरकम यान्ति यावदाभूत संप्लवम। मित्र का द्रोह करना, किसी ने आपके ऊपर उपकार किया है उसको भुला देना और विश्वास का घात करना, ये जो तीन लोग हैं ये जब तक प्रलय नहीं हो जाता है तब तक के लिए नरक में धकेल दिए जाते हैं। तो ये बात हम हिंदू को ना बताएं कि विश्वासघाती मत बनो, क्यों ना बना बताएं, हमारा अधिकार है, कर्तव्य है।